Hello everyone, welcome to our channel. So guys, in the last lecture हम लोगों ने देखा था न्यूमेरिकल सॉलिड स्टेट के सभी न्यूमेरिकल्स हम लोगों ने स्टार्ट कर दिए थे, जहाँ पे हम लोगों ने लॉग टेबल के पहले बेसिक रूल्स देखे थे, कैसे लॉग टेबल को फाइंड किया जाता है वो चीज़ देखी थी। एंड वो चीज़ होने के बाद हम लोगों ने एक न्यूमेरिकल देख लिया था जो था इरिडियम का। हम्म, अब इसके आगे हम लोग बनने वाले हैं न्यूमेरिकल के एक्सरसाइज के सीरीज की तरफ, जहाँ पे हम लोग देखेंगे नेक्स्ट न्यूमेरिकल जो कि दिया गया है पेज नंबर 27 से क्वेश्चन नंबर 5। एल्यूमिनियम क्रिस्टलाइज है in cubic close pack structure. एक एल्यूमिनियम है जो क्रिस्टलाइज हो रहा है किसमें, क्यूबिक क्लोज पैक स्ट्रक्चर। आपको पता ही होगा क्यूबिक क्लोज पैक स्ट्रक्चर को ही हम लोग सेकंड ऑप्शन से देखते हैं या फिर सेकंड नाम उसका बोल सकते हैं F C C, face centred cubic. हाँ, विथ यूनिट सेल, हम लोगों को unit cell edge length given है। एज लेंथ जिसको हम लोग डिनोट करते हैं ए से, स्मॉल ए से, वो हमारे पास गिवन है जो है 353.6 पिकोमीटर। फाइंड क्या करना है फिर इस न्यूमेरिकल के अंदर? इस न्यूमेरिकल के अंदर हम लोग को फाइंड करना है what is the radius of aluminium atom. Find करना है रेडियस ऑफ एल्यूमिनियम एटम और उसी के साथ साथ how many unit cells are there in the 1.0 centimetre cube of aluminium. देखो सेंटीमीटर क्यूब ये किसका यूनिट है, वॉल्यूम का, मतलब ही हम लोगों को वॉल्यूम गिवन है। पूछा क्या गया है, इतने वॉल्यूम के अंदर how many unit cell, number of unit cell कितने हैं, ये क्वेश्चन हम लोगों को पूछा गया है। अब इसको फाइंड कैसे करेंगे, तो सबसे पहले कोई भी न्यूमेरिकल देखने से पहले हम लोग क्या लिखेंगे, गिवन एंड फाइंड क्या करना है वो, उससे बहुत ज़्यादा हम लोगों को क्लियरिटी आ जाती है कि हम लोगों को न्यूमेरिकल के अंदर करना क्या है। चलो तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग लेंगे गिवन डाटा। गिवन डाटा में हम लोगों को क्या क्या दिया है भाई, तो टाइप ऑफ यूनिट सेल हम लोगों को बता दिया है, टाइप ऑफ यूनिट सेल जो कि कौन सा है, सीसीपी, और सीसीपी का मीनिंग मैंने अभी बोला क्या है, एफसीसी। क्लियर। उसके बाद हम लोगों को गिवन है एज लेंथ। क्या गिवन है, एज लेंथ। एज लेंथ हम लोगों को कितने गिवन है, जिसको हम लोग डिनोट करते हैं small A is equals to 353.6 picometre, इतनी गिवन है। और क्या गिवन है, तो यहाँ पे बोला गया how many unit cells are there in 1.0 centimetre cube, कितने यूनिट सेल रहेंगे, तो 1.0 सेंटीमीटर क्यूब क्या है, वॉल्यूम। हाँ, सो वॉल्यूम हमारे पास है, वॉल्यूम ऑफ एल्यूमिनियम एटम कितना है, 1.00 सेंटीमीटर क्यूब। कितना है, 1.00 सेंटीमीटर क्यूब। क्लियर, बस इतना ही गिवन डाटा है हमारे पास। फाइंड क्या करना है हम लोगों को, to find फाइंड करना है हम लोगों को। सबसे पहला तो दिया गया रेडियस ऑफ एल्यूमिनियम एटम। सबसे पहले हम लोग फाइंड करेंगे रेडियस ऑफ एल्यूमिनियम एटम, हम लोग फाइंड करेंगे इसकी रेडियस। सेकंड चीज क्या पूछी गई है हमारे लिए, नंबर ऑफ यूनिट सेल, बस जो दिया है वही लिखना है फाइंड में भी। Unit cell in 1.00 centimetre cube of aluminium, number of unit cell find करने हैं। क्लियर? अब कौन से फॉर्मूले से करेंगे? लास्ट न्यूमेरिकल में जहां पे हम लोगों ने एफसीसी के लिए R is equals to 0.3535 into A formula use किया था, सेम यहाँ पे भी वही करेंगे क्योंकि सीसीपी का मीनिंग भी क्या होता है, एफसीसी होता है। सो, लेते हैं यहाँ पे सॉल्यूशन। क्या फाइंड करना है? सबसे पहला आंसर जो कि रहेगा radius of aluminium atom. But ये फाइंड करने से पहले हम लोगों को एक चीज़ यहाँ पे देखनी होगी, एज लेंथ हम लोगों को पिकोमीटर में दी है और पिकोमीटर में तो हम लोग अगर गिवन है तो यूज़ तो करते नहीं, उसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना होगा। तो कैसे कन्वर्ट करेंगे हम लोग? सो, जो गिवन है मैं यहाँ पे इसको सॉल्व करती हूँ। एज लेंथ जो कि हमारे पास है किसमें, ए की वैल्यू पिकोमीटर में 353.6 पिकोमीटर, इसको हम लोग कन्वर्ट करेंगे सेंटीमीटर में। कैसा? तो 353.6 इसको हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे ten raise to the power minus twelve, ये हो गया कन्वर्ट मीटर में। हम्म, अब इसका सेंटीमीटर में लाना है तो 353.6 into ten raise to the power minus ten centimetre, minus ten से मल्टीप्लाई कर दिया ten raise to the power minus ten से। अब इसको थोड़ा सा सिंपलेस्ट फॉर्म में लाते हैं। हम लोग क्या करेंगे, इसके वैल्यूज़ को क्यू तो ऑब्वियस है, क्यूब रूट में हम लोगों को यहाँ पे यूज़ करना है, क्यूब तो लाना है। हाँ, हम लोगों ने यहाँ पे फॉर्मूलेज नहीं लिखे, जो यूज़ करने हैं वो लिख लेते हैं, पर पहले इसको कंप्लीट कर लेंगे। दो यहाँ पे देखो सिंपलेस्ट फॉर्म में लाने के लिए मैं क्या कर रही हूँ, यहाँ पे इस डेसिमल पॉइंट को इधर शिफ्ट कर रही हूँ। तो देखो मुझे क्या मिलेगा, 3.536 into ten raise to the power, मैं कितने डिजिट सामने गई हूँ, दो। तो यहाँ पे अगर हम लोग लेफ्ट हैंड साइड पे जाते हैं, डेसिमल पॉइंट को शिफ्ट करते हैं, तो हम लोग लेते हैं plus two into ten raise to the power, plus में लेते हैं मतलब ही in ten raise to the into ten raise to the power minus ten, plus minus क्या होने वाला है भाई, minus three point five three six into ten raise to the power plus minus minus क्या बोलेंगे हम लोग यहाँ पे, माइनस एट सेंटीमीटर। चलो सेंटीमीटर में एक ही वैल्यू कन्वर्ट हो चुकी है कम्प्लीटली। अब इसी वैल्यू को हम लोग यूज़ करेंगे, बट उसके पहले फॉर्मूला। सो फॉर्मूला का जो सेक्शन है मैं यहाँ पे लिख रही हूँ, ठीक है। Actually given to find and then formula चाहिए था, बट ठीक है हम लोग स्किप कर गए तो यहाँ पे लिखेंगे।
फॉर्मूला। सबसे पहले रेडियस को निकालने के लिए क्या बोलेंगे, कौन सा फॉर्मूला हम लोग एफसीसी के लिए यूज करते हैं? For FCC R is equals to zero point three five three five into A. Second formula, number of unit cell निकालना है हम लोगों को कितने के लिए, 1.00 सेंटीमीटर क्यूब ऑफ एल्यूमिनियम के लिए जो फाइंड करना है। सो यहाँ पे एल्यूमिनियम के अच्छा हम लोग क्या लेंगे, सीधा फॉर्मूला यूज कर रहे हैं ना, तो number of unit cell in volume of metal is equals to क्या लेंगे, we upon ए का क्यूब, ठीक है। So with the help of ये जो दो फॉर्मूले हम लोगों को दिए गए हैं उनके थ्रू हम लोग अब आगे की सबसे पहली वैल्यू डिराइव करने वाले या फिर निकालने का काम करेंगे, जो कि रहेगा the radius of aluminium atom. क्या फाइंड करेंगे हम लोग, रेडियस ऑफ एल्यूमिनियम एटम, ठीक है। सो उसके पहले आप लोग इसका क्विक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, then हम लोग आगे बढ़ेंगे। चलो सो आगे बढ़ते हैं। हम लोगों को फाइंड करना है इस फॉर्मूले को यूज करते हुए सबसे पहले radius of aluminium atom. So सीधा मैं यहाँ पे, अ, ए की वैल्यू लिख लेती हूँ, थोड़ा सा ए की वैल्यू है लास्ट में आई हुई three point five three six into ten raise to the power minus eight centimetre. Clear. तो अब करेंगे इसको फाइंड, यही दो फॉर्मूले को यूज करते हुए। होप सो आपने नोट डाउन कर लिया होगा, तो इसलिए मैं हाँ, सो, uh, फॉर सी सी पी मतलब in bracket F C C R is equals to zero point three five three five into A. So zero point three five three five into three point five three six into ten raise to the power minus eight centimetre. चलो लॉग के हिसाब से आंसर निकालते हैं। Log of zero point three five three five, then log of three point five three six. Clear. Characteristic one bar, कैसे क्या वन बार हम लोगों ने देखा है लास्ट वीडियो लेक्चर में। अगर जीरो रहता है तो हम लोग सीधा क्या लेते हैं वन बार, और वन बार का मीनिंग क्या होता है माइनस वन। हाँ, डेसिमल, अब इसका कैरेक्टरिस्टिक डेसिमल पॉइंट के इधर कितना है one digit, one minus one zero, तो इसका कैरेक्टरिस्टिक कितना मिलेगा हम लोगों को जीरो। चलो तो अब लेते हैं इसका लॉग थर्टी फाइव का थ्री में, हम लोगों को देखना है थर्टी फाइव का थ्री में, जो कि है फाइव फोर सेवन एट, और फाइव में मेन डिफरेंस है सिक्स, सो हम लोग लेंगे five four eight four addition करके, ठीक है। उसके बाद थर्टी फाइव का थ्री में, थर्टी फाइव का थ्री में कितना है? फाइव फोर सेवन एट इसके लिए देख रहे हैं हम लोग थर्टी फाइव का थ्री में सिक्स में मेन डिफरेंस हम लोगों को दिया है सेवन ठीक है? तो five four seven eight plus यहाँ पे लेंगे हम लोग सेवन कितना मिलेगा? Five one eight five four eight five five four eight five ठीक है? अब इसका क्या करेंगे हम लोग? Addition nine sixteen carry one four plus four eight carry one nine ten carry one इधर क्या हो जाएगा? प्लस वन मल्टीप्लिकेशन है तो हम लोग क्या करते हैं? एडिशन दोनों का एडिशन कर लिया और यहाँ पे क्या आ जाएगा? ज़ीरो अब हम लोग देखेंगे इसका एंटी लॉग क्या देखेंगे हम लोग? एंटी लॉग चलो तो ज़ीरो नाइन का सिक्स में ज़ीरो नाइन का सिक्स में हम लोगों को मिलेगा वन टू फोर सेवन ठीक है? ज़ीरो नाइन का सिक्स में one two four seven nine में मेन डिफरेंस है थ्री तो seven plus three ten carry one one two five. So answer मिल रहा है हम लोगों को वन पॉइंट टू फाइव। अब आपके मन में ये क्वेश्चन आ जाए कि यहाँ पे मैंने वन क्यों लिया? क्योंकि कैरेक्टरिस्टिक कितना है? ज़ीरो। मैंने पहले बताया अगर वो ज़ीरो है तो एडिशन करेंगे प्लस वन का। So one point two five into ten raise to the power minus eight centimetre. हम लोग को रेडियस चाहिए होती है पिकोमीटर में तो सीधा वन टू फाइव पिकोमीटर। तो रेडियस मिल चुकी है हम लोगों को one two five picometre. Clear? So इस हिसाब से हम लोगों ने क्या निकाल लिया? Radius of aluminium atom. Quick देख लेते कैसा किया हम लोगों ने। हम लोगों ने एफसीसी के लिए फॉर्मूला डिराइव किया, R is equal to zero point three five three five into A. A की वैल्यू हम लोगों ने पिकोमीटर का सेंटीमीटर में कन्वर्जन किया, वैल्यू को पुट किया। R is equal to one point two five into ten power minus eight. कैसे निकाला हम लोगों ने? हम लोगों ने लिया log of zero point three five three five का लॉग, उसके बाद थ्री पॉइंट फाइव थ्री सिक्स का लॉग। कैसे देखा लॉग? सबसे पहले लिया हम लोगों ने कैरेक्टरिस्टिक, जीरो रहता है मतलब वन बार थ्री जीरो, इसका कैरेक्टरिस्टिक लिया, देन लॉग देखा। लॉग देखने के बाद उनका क्या एडिशन किसके हिसाब से, क्योंकि हम लोगों को फॉर्मूला बताया गया log of A M into N is equals to log of A M plus log of A N है। यही फॉर्मूला का यूज करते हुए हम लोगों ने एडिशन किया, देन उसका देखा एंटी लॉग। कैरेक्टरिस्टिक जीरो था, zero plus one one two five, so एक डिजिट के बाद decimal point one point two five into ten power minus eight, उसका कन्वर्जन किया हम लोगों ने पिकोमीटर में। क्लियर? तो यहाँ पे तो सिर्फ अभी एक ही वैल्यू निकली, हम लोगों को number of unit cell in one point zero zero centimetre cube of aluminium ये फाइंड करना ही है, वो बाकी है। सो फटाक से इसका एक स्क्रीनशॉट ले लो।
हाँ, तो चलो हम लोग अब सेकंड निकालेंगे जहाँ पे हम लोगों को फाइंड करना था number of unit cell in 1.00 centimetre cube of aluminium. इसका फॉर्मूला था हमारे पास V upon A cube. Clear? Volume हमारे पास गिवन है जो कि कितना है 1.00 सेंटीमीटर क्यूब। ए की वैल्यू हमारे पास गिवन है जो कि थी 3.536 into ten to the power minus eight. तो वही लेते हैं 3.536 into ten to the power minus eight centimetre cube. क्या निकालना है? ए का क्यूब, मतलब इस पूरे टर्म का हम लोगों को निकालना है cube. 1.00 3.536 into, sorry into बोल रही पावर कितना जाएगा यहाँ पे 3, 18 इंटू 3 कितना मिलने वाला है into ten to the power minus twenty four centimetre cube. इधर भी क्या है सेंटीमीटर क्यूब। अब सबसे पहले क्यूब निकाला कैसे जाएगा लॉग टेबल के हिसाब से। सो लॉग का यूज करते हुए कैसे निकालेंगे? कुछ नहीं, हम लोगों ने अभी एक फॉर्मूला देखा था पहले वीडियो लेक्चर के अंदर, log a to the power x, x into log of a है। सो, यहाँ पे क्या दिया है हम लोगों को लॉग ऑफ 3.536 का क्यूब। क्या लेंगे 3 इंटू लॉग ऑफ 3.536। ठीक है, तो सबसे पहले इसका लॉग लेते हैं, देख लेते हैं हम लोगों को लॉग कितना मिलेगा। तो कैरेक्टरिस्टिक कितना मिलने वाला है, डेसिमल पॉइंट के बाद सिर्फ एक ही डिजिट है, one minus one zero zero point thirty five का थ्री में, थर्टी फाइव का थ्री में five four seven eight, five four seven eight, six में मेन डिफरेंस शायद से सेवन था। ठीक है, तो यहाँ पे मिल जाएगा हम लोगों को 5 और यहाँ पे आ जाएगा 8। ठीक है, 85 इंटू क्या करना है हम लोगों को मल्टीप्लाई। देखो क्यूब रूट में डिवाइड करते हैं, क्यूब रूट में डिवाइड करते हैं और क्यूब निकालते टाइम क्या करते हैं हम लोग मल्टीप्लाई। तो five into three fifteen carry one, five carry two, fourteen carry one, fifteen और एक सिक्सटीन और वन। ठीक है, अब इसका निकाल लेते हैं हम लोग एंटी लॉग। अगर इसका एंटी लॉग भी नहीं निकाला तो भी चल जाएगा, यही आंसर आने वाला है, वैसे तो रहने ही देते हैं, सीधा ही पुट करते हैं। 1.00 लॉग कितना मिला हम लोगों को 1.6455 into ten to the power minus twenty four. चलो तो अब लेते हैं इसका भी log, log of 1.00 characteristic कितना है 0, 10 का 0 में रहता है 0 0 0 एंड 1.6455 पहले लॉग लिया था, डिवाइड में है तो क्या अप्लीकेबल करेंगे हम लोग माइनस रूल के हिसाब से। इधर 5 4 5 थ्री और इधर जाएगा टू बार में आंसर। चलो अब इसका निकालते हैं एंटीलॉग। हम्म, क्या मिलेगा एंटीलॉग थर्टी फाइव का फोर में, थर्टी फाइव का फोर में two two five nine, two two five nine. So thirty five का फोर में और फाइव में मेन डिफरेंस है थ्री। सो ये मिलेगा हम लोगों को twelve carry one two two six two, two bar में आंसर है। तो देखो इसका कैसे अटेम्प्ट करेंगे हम लोग, एक डिजिट के बाद डेसिमल पॉइंट दे देना, टू सिक्स टू इन टू, ये जो बार में दिया है ना वो पावर में ले लेना, माइनस टू इन टू। देखो नीचे ten raise to the power minus twenty four है, ऊपर जाने के बाद किसमें चला जाएगा, प्लस में है। अब क्या मिलेगा हम लोगों को two point two six two into plus minus minus क्या मिलेगा plus twenty two. So number of atom per unit cell हम लोगों को कितना मिल रहा है यहाँ पे two point two six two into ten raise to the power twenty two. Clear? हाँ, किसकी वैल्यू फाइंड की हम लोगों ने, number of unit cell in one point zero centimetre cube की। सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा लिखने के लिए जगह नहीं है तो आप कंसिडर कर लो यहाँ पे number of unit cell in one point zero centimetre cube of aluminium is two point two six two into ten raise to power twenty two. Clear? So cube, एक नोट यहाँ पे हमेशा ध्यान में रखना, अगर अपने को क्यूब निकालना है तो मल्टीप्लिकेशन किया जाएगा थ्री से, अगर क्यूब रूट निकालना है तो डिवाइड किया जाएगा थ्री से। ये की है यहाँ के सॉल्व करने की, जब भी हम लोग लॉग टेबल के हिसाब से सॉल्व करेंगे तब। सो क्लियर है? चलो जल्दी से इसका एक स्क्रीनशॉट ले लो। सो, सो आप लोगों को एल्यूमिनियम क्रिस्टलाइजेस वाला न्यूमेरिकल समझ में आया होगा। अगर कहीं पे, अ, लॉग में प्रॉब्लम जाता है तो थोड़ा सा उसको एक बार रिकॉल करके फिर से एक बार आप लोग देख लेना, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग नेक्स्ट देख रहे हैं जो कि है ques-, अ, पेज नंबर ट्वेंटी सेवन का क्वेश्चन नंबर नाइन, वो हम लोग अभी पहले सॉल्व करेंगे। देखो तो यहाँ पे क्या बोला गया है, गिवन क्या क्या है या फिर क्या बोलता है ये न्यूमेरिकल। सो क्वेश्चन नंबर नाइन है ये एक्सरसाइज में का page number twenty seven. And elements An element with molar mass with molar mass 27 gram per mole. कितना दिया है हम लोगों को molar mass? 27 gram per mole. Forms cubic unit cell. Form क्या कर रहा है ये? Cubic unit cell with, with edge length of 405 picometer. If density of the element of the element is 2.7 gram per centimeter cube, what is the, what is the nature of cubic unit cell? Find क्या करना है हम लोगों को? Nature of cubic unit cell. Clear? Nature मतलब ही हम लोग जैसे बोलते हैं एन के वैल्यू। और नेचर हम लोग कहाँ से डिसाइड करेंगे? एन के वैल्यू से। अगर एन की वैल्यू 1 है तो सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल, कौन सा यूनिट सेल बोला जाएगा? Simple cubic unit cell. अगर एन की वैल्यू 2 है तो हम लोग क्या बोलने वाले हैं? बीसीसी। एन की वैल्यू 1 है तो सिंपल, और अगर 4 आती है तो एफसीसी। तो हम लोग को फाइंड यही करना है कि एन की वैल्यू क्या आ रही है, 1, 2 या फिर 4। तो सबसे पहले देखते हैं गिवन क्या है। देखो गिवन डाटा में हम लोगों को दिया है molar mass, an element with molar mass, molar mass मतलब ही capital N is equals to कितना है 27 ग्राम पर मोल। हाँ, उसके बाद हम लोगों को गिवन है एज लेंथ, एज लेंथ जिसको हम लोग डिनोट करते हैं स्मॉल ए से, 405 पिकोमीटर। क्लियर? अब सबसे पहले अगर वैल्यू हम लोगों को पिकोमीटर में दिए तो उसका कन्वर्जन सेंटीमीटर में करना होता है, तो चलो कर लेते हैं। 405 into ten raise to the power minus twelve metre. Then centimetre में करना है 405 into ten raise to the power minus ten centimetre. फिर से डेसिमल पॉइंट को शिफ्ट करेंगे दो digit, 4.05 into ten raise to the power plus two into ten raise to the power minus ten. 4.05 into plus minus minus बड़ी इसका साइन माइनस का सेंटीमीटर हो गया इतना। किसी भी हालत में तुम लोगों को 8 के फॉर्म में लाना है, इजीएस्ट वे से तुम लोग उसका क्यूब निकाल सकते हो इसलिए। हाँ, ये होगी ए की वैल्यू, एज लेंथ की वैल्यू यहाँ पे फाइंड। अब उसके बाद if density of the element given क्या है, density of the elements. Rho कितना दिया हम लोगों को? 2.7 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब इतना है। हम्म, अब वैल्यू कौन सी फाइंड करनी है? सो वैल्यू हम लोग देखेंगे टू फाइंड, हम लोगों को फाइंड करना है nature of cubic unit cell. मतलब इनडायरेक्टली हम लोगों को वैल्यू कौन सी फाइंड करनी है? एन की वैल्यू। क्लियर? अब एन की वैल्यू फाइंड करने के लिए फॉर्मूला कौन सा है? तो हमारे पास तो सिर्फ एक ही फॉर्मूला है इसको फाइंड करने के लिए। फॉर्मूला डेंसिटी का, रो का डेंसिटी मतलब rho is equals to M into N A cube into N A, M into N upon A cube into N A. यहाँ पे ए की वैल्यू भी हमारे पास, एम की वैल्यू भी है, एन ए की भी है, रो की भी, एन की वैल्यू को फाइंड करना है। ठीक है, चलो तो स्टार्ट करते हैं सॉल्यूशन। हम्म, तो फॉर्मूला है rho is equals to M into N A cube into N A है। हम लोग को चाहिए किसकी वैल्यू? एन की वैल्यू। तो एन को पहले हम लोगों को इस वाले साइड पे लेना पड़ेगा, तो क्या मिल जाएगा हम लोगों को? N is equals to rho into A cube into N A upon क्या मिल जाएगा? Capital M. Clear? अब हर एक की वैल्यू पुट करते हैं। N is equals to rho की वैल्यू कितनी है हमारे पास? Rho density 2.7 gram पर सेंटीमीटर क्यूब। एज लेंथ कितनी है? एज लेंथ है 4.05 into ten raise to the power minus eight centimetre cube. N A की value 6.022 into ten raise to the power 23 upon molar mass. Molar mass कितना है? 27 ग्राम पर मोल। कर दी सब वैल्यू पुट। हाँ, अब ये सारी वैल्यू पुट करने के बाद हम लोग उसको सॉल्व करेंगे किसके हिसाब से? लॉग टेबल के हिसाब से। क्लियर? तो सबसे पहले इतने इसका स्क्रीनशॉट ले लो, देन हम लोग उसको स्टार्ट करेंगे लॉग टेबल के हिसाब से। ले लो। हाँ, तो हम लोग आगे सॉल्व करेंगे। क्या कहा था कि हम लोगों ने कर लिया था N is equals to 2.7 into four point zero five into ten to power minus eight का क्यूब हम लोगों को फाइंड करना है। 6.022 मल्टीप्लिकेशन के साथ डिवाइड में है 2.7 ग्राम पर मोल। अब सबसे पहले हम लोग क्यूब फाइंड कर लेते हैं। सो लॉग ऑफ 4.05 कैरेक्टरिस्टिक लेंगे, डेसिमल पॉइंट के इधर कितना डिजिट है? 1। सो 1 माइनस 1 कैरेक्टरिस्टिक कितना आ जाएगा? 0। सो हम लोग देख लेंगे 40 का 0 में, तो सॉरी 40 का 5 में, तो 40 का 5 में यहाँ पे हम लोगों को मिलने वाला है 6075, 6075।
हम लोगों ने पहले भी देखा क्यूब अगर निकालना है हम लोगों को किस किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, थ्री से। सो फाइव थ्री ज़ा fifteen, carry one, twenty two, carry two, eighteen और यहाँ पे आ जाएगा वन। क्लियर। अब इसको ऐसा ही रखते हैं हम लोग, इसका एंटी लॉग नहीं निकालेंगे। आ, तो अब देखो हम लोगों को वैल्यू कितनी मिल चुकी है, n is equals to two point seven into कितना आ चुका है one point eight two two five into ten raise power minus eight into three कितना मिल जाएगा, eighteen into three, sorry eight into three यहाँ पे twenty four into six point zero two two into ten raise to the power twenty three upon twenty seven. सीधा पावर को हम लोग सॉल्व कर लेते हैं, two point seven into one point eight two two five into six point zero two two upon twenty seven minus and plus यहाँ पे क्या होने वाला है, ten raise to the power minus one, ten raise to power minus twenty four था, ten raise to power minus twenty, sorry plus twenty three था, प्लस माइनस यहाँ पे मिलने वाला है माइनस, बड़े इसका साइन किसका है, माइनस ट्वेंटी फोर का। चलो तो लॉग ले लेते हैं हम लोग यहाँ पे, log of two point seven characteristic decimal point के इधर कितना है टू, मतलब एक ही कैरेक्टरिस्टिक है, तो वन माइनस वन कितना होने वाला है ज़ीरो। सो टू पॉइंट सेवन इसका लेंगे हम लोग लॉग, कैरेक्टरिस्टिक कितना मिलने वाला है हम लोगों को ज़ीरो, तो ट्वेंटी सेवन का ज़ीरो में देखते हैं four three one four, four three one four. हम्म, उसके बाद लॉग हम लोगों ने ऑलरेडी एक तो ले ही लिया है, जो कि किसका मिलेगा हम लोगों को फोर पॉइंट ज़ीरो फाइव का, तो वन पॉइंट मतलब क्यूब हम लोग बोलेंगे one point eight two two five, इसका हम लोग यहाँ पे ले चुके हैं cube. Then log of six point zero two two, तो ज़ीरो पॉइंट कैरेक्टरिस्टिक सिक्सटी का टू में सेवन सेवन नाइन सिक्स और टू में मेन डिफरेंस वन होता है, इन तीनों का हम लोग करेंगे एडिशन, कितना मिलने वाला है फाइव प्लस फोर। देखो हम लोगों ने यहाँ पे पूरा क्यूब नहीं निकाला, कोई कोई पूरा क्यूब निकालता है एंड then उसके बाद उसको फिर से लॉग में लेता है और वैल्यू वही आती है। अगर आपको मैं लिख के भी बता देती हूँ तो, अ, one point eight two two five अगर मैं इसका एंटी लॉग लेती हूँ, क्यूब निकालने के लिए मुझे एंटी लॉग लेना पड़ेगा, अगर मैं इसका एंटी लॉग लेती हूँ तो कितना मिलने वाला है एटी टू का टू में, तो एटी टू का टू में six six three seven, six six three seven, eighty two का टू में, हाँ एंटी लॉग एटी टू का टू में सिक्स सिक्स थ्री सेवन और फाइव में मेन डिफरेंस अगर हम लोग देखते हैं तो वो है एट। हाँ तो यहाँ पे सिक्स सिक्स फोर फाइव हम लोगों को मिल जाएगा। अगर मैं इसके फिर से एक बार लॉग लेती हूँ फिर से, तो देखो सिक्सटी सिक्स का फोर में लॉग देखते हैं तो वही आएगा, सिक्सटी सिक्स का फोर में सिक्सटी सिक्स का फोर में हम लोगों को मिल रहा है एट टू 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 और फाइव में मेन डिफरेंस सिक्सटी सिक्स का फोर में और फाइव में मेन डिफरेंस है थ्री, तो क्या आ गया one point eight two two five. So वही चीज़ आ रही, इसलिए हम लोगों ने फिर से एक बार वो फाइंड नहीं करना पड़े, इसलिए हम लोग क्या कर रहे हैं, डायरेक्ट वही जो इंटू किया है ना थ्री से, वही वैल्यू हम लोग वहाँ पे रख रहे हैं, ठीक है। सो एडिशन करते हैं फाइव प्लस फोर, क्या बोलेंगे हम लोग, नाइन, नाइन और ये सेवन, नाइन टेन और ये हो गया sixteen, carry one, ten thirteen, carry one, seven plus three ten twelve thirteen, carry one, ये हो गया एट सौ और ये हाँ टू, इधर आ गया थ्री। क्लियर इतना? हाँ अब, अब नीचे का लॉग लेंगे हम लोग, लॉग ऑफ ट्वेंटी सेवन कितना मिलेगा, वन पॉइंट ट्वेंटी सेवन का पहले लिया है हम लोगों ने four three one four, twenty seven का जीरो में। सो हम अभी हम लोग करेंगे यहाँ से माइनस, देखो ऊपर वाले का लॉग का एडिशन, नीचे वाले का लॉग निकल गया है, ऊपर में से नीचे वाले के लॉग को माइनस किया जाएगा। Zero three three six minus one point four three one four. एक बार हम लोग एडिशन चेक कर लेते हैं फिर भी, five plus four nine, nine plus one ten and sixteen, nine two, हाँ क्लियर। सो अब करते हैं इसका माइनस सिक्स, माइनस सिक्स यहाँ पे आ जाएगा ज़ीरो, इधर टू ज़ीरो टेन, इधर ज़ीरो आ जाएगा, कैरी वन, इधर आने वाला है वन। अब देखते हैं सिक्सटी का टू में क्या देखना है हम लोगों को, एंटीलॉग सिक्सटी का टू में, सिक्सटी का टू में है थ्री नाइन नाइन नाइन, ठीक है, सिक्सटी का टू में और फोर थ्री यहाँ पे, सॉरी हाँ यहाँ पे फोर चाहिए तो इधर आ जाएगा टू, सिक्सटी का टू में और टू में मेन डिफरेंस कितना मिलने वाला है हम लोगों को, two. Clear. So nine plus two eleven, ten, ten, addition करना है हाँ, और यहाँ पे फोर। देखो परफेक्ट आंसर निकल चुका है, N is equals to four zero zero one. हाँ अब कैरेक्टरिस्टिक कितना है वन, मतलब यहाँ पे एक दे, दे देंगे एक डिजिट के बाद डेसिमल पॉइंट, सीधा यहाँ पे ten raise to the power plus one into ten raise to the power minus one. N is equals to मुझे मिलेगा फोर पॉइंट जीरो जीरो वन, मतलब N is equals to approximately equal to four. अगर N is equals to four है तो nature of cubic unit cell कैसा है, so nature of cubic unit cell Is FCC, face centered cubic. क्यों? क्योंकि एन की वैल्यू कितनी निकल चुकी है, अप्रॉक्सीमेटली इक्वल टू 4 निकल चुकी है। सो क्लियर है? हम्म? तो इस हिसाब से हम लोगों ने एक एल्यूमिनियम का एग्जाम्पल देख लिया और ये एक। अब इसके बाद हमारे, अ, अगर न्यूमेरिकल की बात की जाए एक्सरसाइज के, तो सिर्फ एक न्यूमेरिकल बचता है एंड उसी के साथ साथ हम लोग सॉल्ड एग्जाम्पल के, अ, सीरीज स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। एंड सॉल्ड एग्जाम्पल की सीरीज होने के बाद हम लोग इसी सॉलिड स्टेट के न्यूमेरिकल्स के अंदर प्रीवियस ईयर जितने भी न्यूमेरिकल्स अभी तक के एग्जाम्स में आ चुके हैं, बोर्ड एग्जाम्स में, वो सारे अटेम्प्ट करके देखने वाले, वो सारे सीरीज हम लोग लेकर आने वाले हैं, ठीक है। तो दोस्तों आज का वीडियो में आपको जो दो न्यूमेरिकल्स पढ़ाए गए हैं वो समझ में आ गए होंगे। अगर कोई भी डिफिकल्टीज है, अ, रिगार्डिंग, अ, लॉग टेबल कैसे निकालना क्या, तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो और इसी के साथ साथ इसके नोट्स आपको, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी जाएंगे, तो आप नोट्स भी उसके देख सकते हो। So thank you so much video को देखने के लिए।